आज हम जानेंगे गेहूँ की जो खेती है उसमें आप जो छः पानी है, जो छः पानी वाले किसान हैं जिनके पास पानी पर्याप्त है, वो कैसे खेती करें, कौन-कौन से दिन की अवस्था है, क्रिटिकल स्टेजें हैं जहां पर पानी की सिंचाई की जाती है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो पे बने रहिए।
नए दर्शक हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटे को दबाएं ताकि सबसे पहले मिले नोटिफिकेशन आपको, और शेयर करना ना भूलें।
नमस्कार साथियों, हम हैं Mohan Parihar के साथ Mohan Parihar चैनल पर। और गेहूं में जो पहला पानी देना है 20 से 21 रोज, इससे ज़्यादा लेट नहीं करना है, इसके आजू बाजू देना है। ताकि इस समय होता क्या है, तो इस समय क्या है कि क्राउन रूट जैसे मैंने पिछले वीडियो में बनाया तो वो डेवलप होती है, क्राउन रूट्स डेवलप होती है। तो इसमें अगर रूट्स ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप होगी तो भोजन ज़्यादा से ज़्यादा आपका लेगी ज़मीन से, और ज़्यादा भोजन लेगी तो पौधा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा, और ज़्यादा रूट फैलेगी तो स्वाभाविक है आपको मालूम है कि उत्पादन ज़्यादा आता है, तो तना भी मोटा बनता है, और तना जब मोटा बनता है तो उत्पादन आपने देखा ही है, जो हॉर्टिकल्चर प्लांटेशन करते हैं उनको मालूम है कि तना बन जाता है तो कितना उत्पादन पर असर पड़ता है। तो दूसरी सिंचाई आपको करना है यहाँ 35 से 40 रोज़। ये सब सब कृषि विज्ञानियों द्वारा जो रिकमेंडेड की गई उस पर मैं बता रहा हूँ, तो मैंने ऐसा कोई वो उस पर वो नहीं किया है, पर जो है तो अनुसंधान हुए तो ज़रूर इस पर कुछ बहुत ज़्यादा स्टडी होती उसके बाद हुए। तो दूसरी सिंचाई 35 से 40 रोज़ पे करें। और इस समय आपको सबसे महत्वपूर्ण स्टेज होती है कि यहाँ पर कल्ले फूटते हैं। कल्ले मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा पौधे मिलते हैं, नंबर ऑफ प्लांट्स आपको मैक्सिमम मिलेंगे, स्ट्रॉन्ग प्लांट मिलेंगे और बाली आपको उसकी स्ट्रॉन्ग मिलेगी। इस अवस्था पे करते हैं। इस अवस्था पे अगर मॉइस्चर कम रहता है तो वो आपका उत्पादन पर ये भी असर पड़ा प-, पड़ता है। और आपका तीसरा आपको जो सिंचाई करनी है सबसे मेजर है 55 से 60 रोज़। 55 से 60 रोज़ में आपका जो बालियाँ निकलती हैं उस समय जो, तो उनका भराव सही साठ होगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बाली आएगी तो अब तो आपको मालूम है कि क्या होगा, तो दाने और ये आपको सिंपल सी बात है कि वो ज़्यादा मिलेंगे, मतलब कि पोटे आना है। इसको एक सिचुएशन ये बोलते हैं कि पोटे आने के समय पानी दिया जाए, तो पोटे आने की सिचुएशन में भी आपको पानी देना है। तीसरी सिंचाई, इसको विशेष ध्यान रखना है। चौथी आपको सिंचाई करना है 75 से 80 रोज़, ये पाँच दस रोज़ का गैप है, तो इस 10 रोज़ की गैप में आपको कर सकते हैं। यहाँ पर गैपिंग ज़्यादा है तो 75 से 80 दिन में करें। इसमें इस अवस्था में क्या होता है, पिचहत्तर से अवस्था, पिचहत्तर दिन की अवस्था में कि यहाँ से फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है, मतलब फूल आना शुरू हो जाते हैं। इसके फूल अंदर ही रहते हैं, ग्लूम और बोलते हैं इसको, तो उसमें अंदर ही स्पाइक और स्पाइक लेट तो उसके अंदर रहता है, तो फूल वहीं अंदर ही खुलता है। ये सेल्फ पोलिनेटेड crop है, मतलब कि स्वनिषेचित है, अंदर ही फूल रहता है, इसलिए बाहर इसमें कंटामिनेशन 5% होने की संभावना होती है।
ज़्यादा नहीं होती। अगर सीड प्रोडक्शन कर रहे हैं तो ज़्यादा दूरी लेने की ज़रूरत नहीं, पाँच दस मीटर दस मीटर दूर होगा दूसरा खेत, दूसरी वेराइटी भी चल जाएगा। ज़्यादा जैसे दूसरों के हम हज़ार फीट दो हज़ार फीट लेते हैं तो उसके इसमें ज़रूरत नहीं है। तो फ्लावरिंग स्टेज होती है तो आपको भी मालूम है कि ये उत्पादन पर असर डालता है। और पांचवा आपको पानी देना है तो 90 से पंचानवे रोज़ आपको ध्यान रखना है कि नब्बे से पंचानवे रोज़ के पर आपको सिंचाई कर दे ताकि उसको उत्पादन पर असर ना पड़े। तो इस अवस्था में क्या होता है, मिल्किंग मतलब उसमें मिल्किंग न्यूट्रिशनल कंपोजिशन कंप्लीट होती है, मतलब स्टोरेज शुरू होता है, मिल्क बनता है और वो हमारे दानों का रूप लेगा, ठोस रूप, और वही उत्पादन को सबसे ज़्यादा डिसाइड भी करता है। इस समय हवा चले वो तो आप देख के पानी दीजिएगा, और पर मिल्किंग स्टेज पे मॉइस्चर बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद हम देना ही देना है, उस समय तक लोड नहीं होता है, जब तक लोड आएगा, जब दाने भरे उसमें आपको ध्यान रखना है। और छठा पानी आपको देना है 115 दिन पे। पर इस अवस्था में ध्यान रखें कि हवाओं की गति क्या है, समाचारों में बता दिया जाता है कितनी गति है और यहाँ पर हम वो चल रहा है और यहाँ पर इतनी इसकी एयर की वो है कि 100 किलोमीटर प्रति घंटा, 50 की 30 किलोमीटर घंटे, तो वो हवा का आपका रूट बता देता है कि पश्चिम से आ रही, पूर्व से आ रही, तो आपके यहाँ आ रही कि नहीं आ रही। तो उसको थोड़ा सा स्टडी कर ले पानी देने से, घंटा आधा घंटा लगता है, इसको हम करते नहीं है और दे देते हैं और यार हवा आ गई और गिर गया और पानी, तो थोड़ा सा उसको स्टडी कर लें। आजकल तो टेक्नोलॉजी एट पार हो गए, तो छोटी छोटी सी चीज़ों को आप उपयोग करें। और यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा आपको टॉनिक देना ही देना है। लास्ट आपको नब्बे पंचानवे दिन पे जब फ्लावर मिल्किंग स्टेज हो उस समय आपको पोटास उसके पहले पिचासी रोज़ पानी देने के दो चार रोज़ बाद पिचासी सत्तासी रोज़ जैसे अस्सी रोज़ में पानी दिया या पिचहत्तर रोज़ में पानी दिया, तो आप उसके अस्सी रोज़ में आपको करना है, आपको डीएपी करना है, डीएपी नहीं करना है, आपको पोटास करना है मैक्सिमम, और उसमें फास्फोरस कम से कम हो। डीएपी लेना है तो 50 से 100 ग्राम लेना है और आपका पोटास आपको 200 ग्राम लेना है। 200 से ढाई म्यूरेट आप जो पोटास आता है सफ़ेद वाला, 200 से 250 ग्राम पोटास लें, 50 से 100 ग्राम डीएपी लें। ठीक है, अगर 100 ग्राम लेते हैं तो 200 ग्राम लें पोटास, और 50 ग्राम अगर डीएपी लेते हैं तो 250 ग्राम तक पोटास लें और उत्पादन अच्छा से अच्छा आपको मिलेगा। और बीच में आपको जिंक सल्फेट पचपन से साठ रोज़ पर कर ही देना है, या पैंतालीस पचास रोज़ में कर दीजिए। उसके पहले आपको क्लोरोमेक्वाट क्लोराइड बता। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद साथियों।